नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, आर्मी recruitment 2020 इसके अंतर्गत एक आर्मी रैली भर्ती निकली हुई है जो कि लैंसडाउन के अंदर है। ये उत्तराखंड के अंदर पड़ता है। यहाँ पे जो vacancy है, इसमें जो भर्ती होने वाली है ये आर्मी रैली होगी, लेकिन इसके लिए आपको ऑनलाइन पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। Eighth pass, tenth pass, twelfth pass इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक होनी चाहिए। S C, S T, O B C, P W D, physical candidate candidate को एज पर गवर्नमेंट रूल छूट दी जाएगी। इसके अंतर्गत टोटल ये जो vacancy है जो होनी है वो पाँच नवंबर 2020 से 4 दिसंबर 2020 तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। रैली 20 दिसंबर 2020 से 2 जनवरी 2020 के अंतर्गत होनी है। इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिए। ये इसका वेन्यू जो होना है वो कोटद्वार में होगा, जहाँ पे B G C, B C G, B S camp है, वहाँ पर ये भर्ती होनी है। इसके लिए अप्लाई आप कीजिए। अप्लाई ऑनलाइन करोगे, जॉब लोकेशन इंडियन आर्मी के अंदर रहेगा, जो कि ऑल ओवर इंडिया होता है। दोस्तों, अगली vacancy है, ये vacancy होनी है army recruitment office Trivandrum recruitment. इसके अंतर्गत eighth pass, tenth pass, twelfth pass लोग अप्लाई कर सकते हैं साढ़े सत्रह से तेईस साल के लिए। As per government rule S C, S T, O B C इनको छूट दी जाएगी। इसके लिए ए आर ओ त्रिवेंद्रम, ये ए आर ओ त्रिवेंद्रम भर्ती करेगा, जो कि स्टार्टिंग डेट थी इसकी चार अक्टूबर बीस से और लास्ट डेट है चार दिसंबर 2020 तक, यानी काफ़ी टाइम आपको दिया गया है, जिसके लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। रैली की भर्ती जो होनी है वो दो दिसंबर दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस से बारह दिसंबर दो हज़ार बीस तक चलेगी। इसका स्थान है कोलोचल स्टेडियम, कोलोचल स्टेडियम में ये भर्ती होनी है, जो कि पेंडोगे मिलिट्री स्टेशन त्रिवेंद्रम है, यानी इस स्थान पर भर्ती होनी है। इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिए और अपनी जॉब पाइए। इसका pay scale as per government rule रहता है, जिसके अंदर आपको बाकी जगह से एक्स्ट्रा एमएसपी भी दिया जाता है, यानी मिलिट्री सर्विस पे भी मिलती है। जॉब लोकेशन इंडियन आर्मी है, इसका कोई लोकेशन नहीं होता, ये ऑल ओवर इंडिया आती है। इसके लिए आप सिलेक्शन जो प्रोसेस है वो फिजिकल फिटनेस होना चाहिए, फिजिकल मेजरमेंट होना चाहिए, टेस्ट होगा, मेडिकल होगा, रिटन एग्जाम होगा, यानी इन सारी चीज़ों से आपको निकलना पड़ेगा, तब जाके आपका सिलेक्शन होगा। इंडियन आर्मी का सोल्जर वो सोल्जर होता है जो कि विश्व की सर्वोत्तम, सर्वोत्तम आर्मी के अंतर्गत प्रथम स्थान पर माना जाता है। दोस्तों, अगली vacancy है, अगली ये vacancy है Assam public service commission recruitment. इसके अंतर्गत मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की vacancy है। इसके अंतर्गत जो कैंडिडेट है उन्होंने H S S L C pass किया हो और तीन साल का डिप्लोमा हो ऑटोमोबाइल का, या फिर मैकेनिकल इंजीनियर किया किया हो, या इसके समकक्ष कोई भी डिग्री हो, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज इक्कीस साल है और मैक्सिमम थर्टी एट, इक्कीस से थर्टी एट साल के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज पर गवर्नमेंट रूल छूट दी जाएगी। S C, S T, O B C, P W D सभी को एज पर गवर्नमेंट रूल छूट दी जाएगी। नंबर ऑफ पोस्ट ट्वेंटी सिक्स है। ट्वेंटी सिक्स पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट है इसकी सोलह अक्टूबर से नौ नवंबर जो डेट थी वो एक्सटेंड हो चुकी है। अभी आपको नौ दिसंबर दो हज़ार बीस तक अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग सोच रहे थे कि ये डेट निकल चुकी है, अब उन्हें भी गवर्नमेंट ने मौका दिया है इसके लिए दोबारा अप्लाई करने का। इसका जनरल और ई डब्ल्यू कैटेगरी लोगों के लिए दो सौ पचासी रुपये चालीस पैसे एप्लीकेशन फीस रहेगी। S C, S T, O B C, M O B C उनके लिए एक सौ पचासी रुपये फीस रहेगी और बी पी एल और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए थर्टी फाइव रुपये फीस रहेगी। इसके अंतर्गत A P P, A P P S C motor vehicle inspector जो है उनके लिए सैलरी रहेगी बाईस हज़ार रुपये से लेकर के सत्तानवे हज़ार रुपये तक, प्लस ग्रेड पे नौ हज़ार चार सौ रुपये। आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन इसका आसाम रहेगा। कैंडिडेट को पहले स्क्रीनिंग होगा, रिटन टेस्ट होगा, वाइवा होगा, इंटरव्यू होगा, ये सब कुछ करना होगा, तब उनको जॉब यहाँ से मिलेगी। दोस्तों अगली vacancy है, ये vacancy है N B C C Delhi engineering, जिसके अंतर्गत सिविल और इलेक्ट्रिकल के लिए पोस्ट है, जिसके अंदर कैंडिडेट को B E, bachelor of engineering, B tech, civil या एजुकेशन इलेक्ट्रिकल से किया हो या इसके समकक्ष कोई डिग्री हो, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट की एज है minimum age thirty five, maximum minimum thirty five है, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। साथ ही S C, S T, O B C, P W D candidate को एज पर गवर्नमेंट छूट दी गई है। नंबर ऑफ पोस्ट इसके अंदर सौ पोस्टें हैं, जो कि इंजीनियरिंग पोस्ट के लिए सौ पोस्टें खाली हैं। इसके लिए स्टार्टिंग डेट आपकी बारह नवंबर दो हज़ार बीस से पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये फीस रहेगी और S T, S T, P W D के लिए या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं दी गई है। साथ ही For N V N B C C India limited marketing exclusive की जो पोस्ट है उसकी सैलरी रहेगी बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये per month. Annual C T C will be around लगभग साढ़े छः लाख रुपये समथिंग पर ईयर रहेगा। इसका फॉर्म आपको ऑफलाइन भेजना है, जो कि इसका जॉब लोकेशन दिल्ली रहेगा। आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई, ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट आप देख ही चुके हैं। इसका सिलेक्शन जो होना है वो आपका इंटरव्यू और रिजल्ट के आधार पर होगा। तो दोस्तों ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।